obc के मान सम्मान की बात चल रही है। वैसे राहुल ने यह गलत किया कि सारे मोदियों को चोर बोल दिया। देखा जाए तो इस सोसाइटी में जिनके पास माल हो, मान सम्मान भी उसी को मिलता है, और जो मोदी भागे उनके पास तो भरपूर माल है, तो फिर उनको चोर बोलने के बजाय माननीय मोदी गण बोलना चाहिए था। अब बीजेपी अपने obc कार्यकर्ताओं से राहुल का विरोध करने को कह रही है, क्योंकि मोदी जी ने खुद को 2002 में obc बनाकर भविष्य की राजनीति तय कर ली थी। मोदी जी गुजरात राज्य के अमीर और समृद्ध मोड़ घांची जाति से है। गुजरात के मोढेरा से ताल्लुक रखने वालों को मोड़ घांची कहा जाता है। अब इनमें से बहुत सारे हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के मानने वाले लोग हैं। वैसे देखा जाए तो गोधरा हत्याकांड में पकड़े गए ज्यादातर लोग घांची मुसलमान थे। ये पुश्तैनी तौर पर खाने के तेल का व्यापार करने वाले लोग हैं। अब इस बिरादरी को मोदी के मुख्यमंत्री बनने से पहले obc सूची में शामिल नहीं किया गया था। खुद को obc बताकर मोदी जी ने obc समुदाय को बड़ी संख्या में पार्टी से जोड़ लिया। आमतौर पर यह आरोप दलितों पर ही लगता है कि अत्याचार होने पर ये लोग जाति की बात करते हैं, लेकिन अब बीजेपी भी यही कर रही है, तो obc कार्यकर्ताओं को उन्होंने आगे कर दिया। इधर बेचारे कार्यकर्ताओं को ये तक नहीं मालूम कि उनको किस बात का विरोध करना है और वो सड़क पर आए किस लिए हैं। महाराष्ट्र की सड़कों पर उतरे कार्यकर्ताओं से जब एक पत्रकार ने पूछा तो वो बोलने लगे कि पता नहीं, पार्टी ने हमको आदेश किया तो हम तो आ गए।
मी त्यांच्या नावाचा बद्दल टिंगल केली आणि
म्हणजे तुम्हाला माहिती नाही, तुम्ही फक्त आंदोलन करताय.
नाही माहिती, आता आदेश आला पार्टीचा, आम्ही आलो.
तुम्हाला कोणी सांगू शकाल तुम्ही आंदोलनात काय आलाय?
नाही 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 चुकलं नाही नाही मी नाही सांगू शकत.
तुम्हाला काहीच माहिती नाही? तुम्हाला काय झालं, आंदोलनात का बरं सहभागी झाले? आपण पाहू शकतात की या ठिकाणी आंदोलन सुरू आहे, मात्र नेमकं आंदोलन कशासाठी आहेत हेच भाजपच्या कार्यकर्त्यांना माहिती.
इन बेचारों का यही हाल है। उन्नीस सौ नवासी नब्बे में भी ये लोग बिना सोचे समझे आरएसएस के इशारे पर देश भर में अपने ही हक अधिकारों के खिलाफ लड़ते रहे। obc के इस भोलेपन का कांग्रेस बीजेपी ने खूब फायदा उठाया और अब तक obc को बावन प्रतिशत आरक्षण का अवसर देने की सिफारिश करने वाले मंडल कमीशन को आज तक लागू नहीं होने दिया। बाद में बीएसपी और बामसेफ के जन आंदोलन से हुए जागरूक जब obc हो गए और अपना हक मांगने लगे तो कहीं पर चौदह तो कहीं पर सत्ताईस परसेंट की बात कह कह कर लटका दिया। अब भी कई राज्यों में ये प्रस्ताव जो है पारित होने के बावजूद मोदी सरकार यानी केंद्र की सरकार ने रोक रखे हैं। नौकरियों के लिए जारी विज्ञापनों की संख्या को अगर जोड़े तो उसमें ईडब्ल्यूएस का जो टेन परसेंट है वो obc के सत्ताईस परसेंट से बड़ा हो गया है।
बावन प्रतिशत obc से ज्यादा नौकरियां तो ईडब्ल्यूएस को मिल रही है, जो पंद्रह परसेंट से भी कम है। इन आठ सालों में सरकारी प्रमुख पदों से लेकर न्यायपालिका तक के पदों में कहीं पर भी मोदी जी ने अपने obc भाइयों को सीट नहीं दिलवा पाए, बल्कि ईडब्ल्यूएस देकर सवर्णों को टेन परसेंट और दे दिया। नौकरियों से लेकर सारी योजनाएं जाति के आधार पर बनती हैं, लेकिन इतने दिनों से केंद्र ने जातिगत जनगणना होने ही नहीं दी और इस चक्कर में प्रमुख जनगणना भी रोक रखी है और जो हुई थी उसके आंकड़े भी जारी नहीं किए। और इसी कारण obc को उसकी संख्या के अनुपात में बहुत कम नौकरियां मिल पाती हैं। और इधर गोदी मीडिया में बीजेपी के नेता obc के सम्मान की बात कह रहे हैं और वो भी गोदी मीडिया वाले भी इसको जोर शोर से बजाने के लिए खूब माल बटोर रहे हैं। अब मीडिया का तो ठीक है कि वो तो सूत्रों के हवाले से करते करते पता नहीं कब मूत्रों के हवाले तक की लाइव रिपोर्टिंग से अपनी टीआरपी और मान माल बना रहा है, लेकिन obc का क्या? इनको तो ना माया मिली और ना राम। मतलब ये कि obc के नाम पर पार्टी से जुड़ तो गए, लेकिन नौकरी के सारे बड़े-बड़े पद सवर्णों को मिल गए। इधर राम मंदिर ट्रस्ट में भी obc को जगह नहीं मिली और वहां भी सिर्फ सवर्णों का ही बोलबाला। तो obc को मिला क्या? सिर्फ ठेंगा। तो क्या obc सिर्फ पार्टी में प्रदर्शनों में संख्या बढ़ाने के लिए इस्तेमाल होते रहेंगे? इधर महाराष्ट्र के obc सांसद नाना पटोले जब बीजेपी में थे तब उन्होंने इस उम्मीद से कि भाई obc पीएम है तो obc के कल्याण के लिए कुछ बात कर ली जाए, उन्होंने बात की, लेकिन जवाब में मोदी जी ने कुछ ऐसा रिएक्शन दिया कि नाना भाऊ पटोले ने सांसद पद से इस्तीफा दे दिया। अब ये तो obc ही बता पाएंगे कि obc प्रधानमंत्री के इन आठ सालों में उनको माल मिला या मान।